सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। नव संवत्सर 2078 की ढेरों शुभकामनाएं मेरे पूरे परिवार को। आशा करती हूँ ये नया साल हम सभी के जीवन में बहुत सारा प्यार, बहुत सारा विश्वास, ढेरों शुभकामनाएं और बहुत सा स्वास्थ्य लेकर आएगा। माँ आदि शक्ति हम सभी के जीवन में इतनी शक्ति दे दे कि हम सभी सही रास्ते से होते हुए अपने ध्येय को प्राप्त कर सकें। Happy Navratri to my entire family. खूब धूमधाम से नवरात्रि का सेलिब्रेशंस कीजिएगा, लेकिन अपना, अपने परिवार का, अपने आसपास के सभी लोगों का बहुत ख्याल रखिएगा। A very happy Navratri to all of you. नमस्कार और मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और preity prerna के चैनल से जुड़े हुए हैं। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna और यहाँ पर मैं अपनी प्यारी सी ऑडियंस के लिए लेकर आती हूँ हफ्ते में तीन दिन बेहतरीन DIY रेमेडीज़ जिनके यूजेज से मेरी पूरी की पूरी फैमिली काफ़ी खुश है। आप जाकर मेरा चैनल चेकआउट कर सकते हैं, संतुष्टि कर सकते हैं कि जो भी बातें मैं शेयर कर रही हूँ वो गजब के रिजल्ट्स बेयर कर रही है for my family and they are very happy about it. हम एक ग्रोइंग फैमिली हैं, हमारा परिवार बहुत बढ़ रहा है and we would be very very happy अगर आप हमारी फैमिली के साथ एसोसिएट हो सकें। Do subscribe to the channel और जैसे मेरा पूरा परिवार आ जाता है M W F, that is Monday Wednesday Friday, जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करती हूँ we would love to have you as well. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक बेहतरीन सी रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके बालों का जो growth rate है उसको अनदर लेवल ले जा सकता है। मैंने आज तक जितनी भी रेमेडीज आप लोगों के साथ शेयर की हैं वो गजब के रिजल्ट्स बेयर कर रही हैं। आप जाकर डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। The comment section is nothing but pure love. यहाँ जो मैं आज रेमेडी शेयर कर रही हूँ वो hair growth के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपके बालों में hair growth बहुत लंबे अरसे से स्टैग्नेंट हो चुकी है, बढ़ नहीं रहे हैं, तो ये रेमेडी कारगर है। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा you know dullness आ चुकी है, वो जो शाइन, जो चार्म आपके बालों में था वो नहीं है, तो भी ये रेमेडी आपके लिए काफ़ी कारगर हो सकती है। अगर आपके बालों में रिपीटेडली split ends आ जाते हैं, आप बहुत कोशिश कर रहे हैं, ट्रिमिंग भी कर रहे हैं, फिर भी आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं, तो आज की remedy could be really handy for you. अगर आपके बालों में आप चाहते हैं कि growth rate as compare to what it is right now इससे ज़्यादा हो जाए, तो भी ये रेमेडी आपके लिए काफ़ी कारगर हो सकती है, प्रोवाइडेड जैसा मैं आपको बता रही हूँ कि प्लीज़ आप इस रेमेडी को ऐसे ही ट्राई कीजिए ये कोई सुनी सुनाई रेमेडी नहीं है। मैंने अपने चैनल पर जितनी भी बातें, जितनी भी रेमेडीज़ आप लोगों के साथ शेयर की हैं, वो सब मैंने खुद ट्राई की हैं। I have I am a hair enthusiast and मैंने सारी रेमेडीज़ अपने स्कूल लेवल से ट्राई कर रखी हैं and they bear wonderful results. मैं एक जीता जागता आपके लिए एक डेमो हूँ that yes your hair could be just amazing. आप भी ऐसे ही खूबसूरत से बाल अपने लिए ले सकते हैं, प्रोवाइडेड आप रेमेडीज़ को अच्छे से इस्तेमाल कीजिए। सो एज ऑलवेज इस रेमेडी के इंग्रेडिएंट्स भी बिल्कुल नेचुरल हैं, बहुत ही सिंपल हैं, ईजिली अवेलेबल हैं और आप लोगों के लिए गजब के रिजल्ट्स बेयर करने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमें चाहिए वो है राइस, यानी कि चावल। कौन से वाले चावल? जो चावल आपके पास अवेलेबल हैं आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। टूटे फूटे जो छोटे वाले आते हैं वो, मोटा राइस, पतला राइस, बासमती राइस, जो राइस आपके पास अवेलेबल है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। सेकंड हमें चाहिए ऑलिव ऑयल, यानी कि जैतून का तेल। Olive oil is a beautiful serum for your hair. आपके बालों में किसी भी प्रकार का कोई भी डेफिशिएंसी हो रखी है स्कैल्प पर, तो ऑलिव ऑयल उसको ना केवल कंप्लीट करता है बल्कि आपके बालों में एक नई जान दे सकता है। थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, लेकिन इसके जो यूजेज है, अगर आप इसको रेगुलर रखते हैं तो आपके बालों की जो, जैसे कहते हैं ना, काया पलट हो जाना, एग्जैक्टली वही हो जाती है। थर्ड आपको चाहिए हिबिस्कस यानी गुड़हल की पत्तियां। अगर आपके पास गुड़हल का फूल अवेलेबल है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना आप सिर्फ गुड़हल के जो पत्ते होते हैं उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। बिलीव मी, गुड़हल के पत्तों में उनके जो पेटल्स होते हैं उनसे कहीं ज़्यादा ताकत होती है। Yes, it's very very true. इसीलिए कोई डाउट ना रखें, गुड़हल के पत्तों का हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। फूल है तो उसका भी इस्तेमाल हो सकता है। फोर्थ हमें चाहिए कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल। बिलीव मी, ये जो चार चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं ये आपके बालों को ना केवल you know जान देने वाली है, लेकिन ये लिटरली एक मैजिकल पोशन बनकर रेडी होने वाला है जो आपके बालों को बहुत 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 सारी स्ट्रेंथ देने वाला है, बहुत ही अमेजिंग बूस्ट देने वाला है। मैं आपको सिर्फ you know I am not promoting, ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो मैं आपको प्रमोट करूं। ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, आप इनके बारे में पढ़िए। मैं तो हमेशा बोलती हूँ, मैं ये एडुकेटिव वीडियोस आप लोगों के लिए इसीलिए बनाती हूँ कि आप अवगत हो सकें कि ये चीज़ें कितनी पावरफुल हैं। Just read about them, they are so so powerful and potent कि ये आपके बालों में बहुत खूबसूरत जान दे सकते हैं। आप लोगों को अभी जब मैं ये बातें बता रही हूँ, believe me, I am feeling like I should do it all over again on my hair. It's that powerful.
For the preparation of this magical growth potion आप लोगों को एक पैन को हीट करना है। इसमें आपको वन कप ऑफ वाटर लेना है और टू टेबल स्पून ऑफ राइस को अच्छे से वॉश करके फिर इस पैन में लेना है। आप किसी भी वक्त जो आपका फ्लेम है उसको हाई तक नहीं ले जाएंगे, हम लो टू मीडियम फ्लेम पर काम करेंगे और इसमें राइस को हल्का हल्का सिमर होने देंगे। जब आपको लगे कि राइस कुक होना स्टार्ट हो चुके हैं, हल्का सा कलर चेंज कर रहे हैं, पकने लगे हैं, तो आप इसमें जो गुड़हल की पत्तियां या लीफ या फ्लावर जो भी आपके पास अवेलेबल है तो आप उसको तोड़ के इस rice water में डाल देंगे ताकि वो भी इसमें सिमर होने लगे। जब ये सिमर होने लगेगा तो आपको दिखने लगेगा कि जो पानी है उसका कलर हल्का सा ग्रीन होने लगेगा। प्लीज़ अगर आपका पानी बहुत ज़्यादा सूख जाता है, कईयों का फ्लेम ज़्यादा होता है, तो आप थोड़ा सा पानी और ले लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फाइव टू टेन मिनट्स में आपको दिखेगा कि जो चावल हैं वो अच्छे से पक चुके हैं, क्योंकि पानी ज़्यादा है, चावल थोड़े से हैं तो जल्दी पक जाएंगे। इस वक्त आपको स्विच ऑफ करना है फ्लेम को और अपना ये जो भी you know पोर्शन रेडी हुआ है इसको आपको छान के ले लेना है। ये जो पानी आपके पास आया है इसमें ब्यूटिफुली इन्फ्यूज़ हो चुका है राइस के इंग्रेडिएंट्स, राइस की जो ब्यूटीफुल प्रॉपर्टीज़ हैं वो, एंड गुड़हल की प्रॉपर्टीज़। अगर आपने फ्लावर का इस्तेमाल किया है तो फ्लावर की ब्यूटीफुल प्रॉपर्टीज़, अगर आपने लीफ का यूज़ किया है तो भी लीफ आपके बालों के लिए कमाल की है। ये सभी चीज़ें इस पानी में आ चुकी हैं। इस पोर्शन में आपको लेना है half a tablespoon of olive oil यानी कि जैतून का तेल and one tablespoon of castor oil. देखिए इसको आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, हमें बिल्कुल हीट नहीं करना है। आपने गरम-गरम इसको स्ट्रेन किया था और गरम पानी में ही आप half olive oil and one tablespoon of castor oil लेके इसको हल्के से स्टर कर लेंगे। देखिए पानी और तेल मिक्स नहीं होगा, ऑब्वियसली इमिसिबल है, लेकिन आप इसको अच्छे से स्टर करके कॉटन की हेल्प से अपने पूरे के पूरे स्कैल्प पर लगाएंगे। अगर आपकी जो लेंथ है उसमें बहुत फ्रिज रहता है, वो डैमेज लगती है, split ends का इशू आपको रहता है, तो आप इसको पूरी लेंथ पर भी लगाइए। लेकिन जो लोग सिर्फ ग्रोथ चाहते हैं वो सिर्फ अपने स्कैल्प पर इसको कॉटन की हेल्प से लगाएंगे। बिलीव मी, ये जो पोर्शन बनकर रेडी हुआ है ये आपके बालों में ओवरनाइट रहेगा एंड ये जो मैजिक आपके बालों के लिए करेगा, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ कि जब आप इसको ट्राई करेंगे तो वापस आकर आप क्या-क्या लिखने वाले हैं। आप ऑलरेडी इतना सारा आशीर्वाद देते हैं, जब आपको इसके रिजल्ट्स मिलेंगे तो आप बहुत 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 खुश होने वाले हैं। ये रेमेडी आपको ग्रोथ तो शत प्रतिशत देने वाली है, ये आपके बालों की क्वालिटी को इम्प्रोवाइज करने वाली है। आपके बालों में किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी क्यों ना हो, वो ये पोर्शन इजीली फिक्स कर सकता है। क्या हमें इसे हर बार प्रिपेयर करना होगा? देखिए ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, अगर आप इनको बना के रखते हैं तो कुछ समय बाद इनमें चेंजेस आने लग जाते हैं। तो मैं आप लोगों को सीरियसली बताना चाहती हूँ कि मैं ऐसी हेयर एंथुजियास्ट थी कि मैं हर बार नया प्रिपेयर करती थी, made be anything that I am doing for my hair.
तो अगर आप हर बार नया प्रिपेयर कर सकें तो उससे बढ़िया कोई बात नहीं है। लेकिन जो लोग कंफर्टेबल नहीं हैं, we are office goers and we can not do it you know very often for ourselves, आप बना के बैच रेडी कर लीजिए, including the oils also, and store it in the refrigerator. एक हफ्ते तक आप इसको स्टोर कर सकते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। लेकिन एप्लीकेशन से पहले आप इसको बाहर निकाल दीजिए, थोड़ा रूम टेम्परेचर पे इसका टेम्परेचर आने दीजिए और फिर अप्लाई कीजिए, and then store it back in the refrigerator. This is how you are going to use it. जो ऑयल इसके अंदर है वो you know इसको ऑक्सीडाइज नहीं होने देगा दैट सून, तो आपको टाइम मिल जाएगा। लेकिन जो नेचुरल और इमीडिएटली प्रिपेयर्ड चीज़ों की बात होती है वो अलग ही होती है। जो कर सकते हैं वो डेफिनेटली करें, जो नहीं कर सकते हैं they can store it as well. How often can we apply the pack? देखिए, ये बहुत ही नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। I am sitting here, I am the assurance, मैं आपको बोल रही हूँ कोई परेशानी आपको नहीं होगी। आप इसको ट्राई कीजिए हफ्ते में तीन दिन। Now that's up to you, आप कब अप्लाई करते हैं, कैसे अप्लाई करते हैं। You know, सोने से पहले इज़ द बेस्ट टाइम, क्योंकि ओवरनाइट ये आपके बालों में काम कर सकता है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो तीन से चार घंटे आप इसको अपने बालों में अच्छे से लगा रहने दीजिए, ब्रेडिंग कर लीजिए, बालों को बांध दीजिए एंड तीन से चार घंटे के बाद आप अपने बालों को धो लीजिए नॉर्मल शैम्पू से, कोई ताम झाम कुछ नहीं करना। कंडीशनिंग की ज़रूरत आपको बिल्कुल नहीं पड़ेगी। कैस्टर ऑयल आपके बालों के लिए सब कुछ है, मतलब उससे बेहतर थिक कंसिस्टेंसी की कोई चीज़ नहीं है। आपके बालों में जब ये थिक कंसिस्टेंसी जाती है, इसके जो बेनिफिट्स हैं आप पढ़िए इसके बारे में। मैं एक डिवोटेड वीडियो कैस्टर ऑयल के ऊपर कर चुकी हूँ और ये आपके बालों के लिए बहुत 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 कमाल की चीज़ है। अगर आपको थोड़े से भी आप स्केप्टिकल हैं तो I would say मत कीजिए, क्योंकि डाउटफुल होना किसी चीज़ के लिए is in itself a negative impact for it. तो आप बिल्कुल ट्राई मत कीजिए। लेकिन if you can put your faith in this remedy, I can assure you, you are going to have wonderful, wonderful benefits for yourself. Hair growth बिल्कुल होगी, split ends बिल्कुल नहीं होंगे। आपके बालों में जो जान आने वाली है उसे देख के मैं बहुत खुश हो जाऊंगी। I am hundred percent sure. आप लोगों के बहुत सारे ब्यूटीफुल रिजल्ट्स मुझे इंस्टाग्राम पर मिल रहे हैं, मैं उन्हें देख भी पा रही हूँ, लेकिन मैं बिज़ी रहने की वजह से उन्हें शेयर नहीं कर पा रही हूँ। लेकिन मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ the kind of response that I am getting out of the remedies जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, it is, I have no words, I really can not tell you लोग कितने खुश हैं। बालों की क्वालिटी इतनी बुरी थी, इतनी ज़्यादा बुरी थी, And now ना केवल क्वालिटी इंप्रूव हुई है बल्कि लेंथ इंप्रूव हो गई है। The point that I always tell you, love yourself, वो एस्पेक्ट बाहर आ रहा है। And I am on cloud nine. Thank you for believing in me, thank you for all the love and support जो आप preity prerna के चैनल को दे रहे हैं। सो, आशा करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रही हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना तो बिल्कुल बनता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो do not forget to subscribe to the channel, try the remedy and come back and tell all of us कि आपके लिए ये रेमेडी कैसी रही। We are all waiting for your responses. आप लोगों का रिस्पॉन्स preity prerna का कॉन्फिडेंस है। preity prerna से जुड़े हर इंसान के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पुश है जो उनको बहुत सारे केमिकल ट्रीटमेंट से प्रोटेक्ट करता है। इसीलिए be a wonderful part of our family, protect our family members from all the chemical treatments that they are planning to have on themselves. I'll see you all in the next video with something very magical for you. Thank you for all the love and support that you are giving me on all the possible platforms. Thank you from the bottom of my heart. I'll see you all in the next video.